अभी अभी अमेरिका से नियोर्क से मिडिया रिपोर्ट आ रही है कि आज युएन ने संयुक्त राष्ण ने आतंगवादी संगठान जैसे मुहमत के सरगना कुख्यात आतंगवादी मसुद हजर पर पतिबन लगा दिया है मसुद अजहर को सयुक्त राष्ण द्वारा आतंगवादी गोशित करने पर आखिरकार विश्व में सहमती बने यह संतोष का विशे है देड़ाये दुरस्ताये आतंगवाद के खिलाब संगर्ष में और आतंगवाद को जड़ से उखाडने के लिए लंबे समय से भारत जो प्रयास कर रहा था यह उसकी बहुत बड़ी सपलता है एक समय था जब देश में ऐसी रिमोट कंट्रोल वाली सरकार थी जिसमें प्रधान मंत्री तक की आवाज सरकार में भी कोई स्थ नहीं सुनता था और आज तना देखा है कि उनाइटे नेशन में क्या हुआ कैसे 130 क्रोग जनता की आवाज पूरे विश्व में दहाड रही है यह है नया भारत और यह है इस नये भारत की ललकार आज भारत की बात पुरी दुनिया में सुनी जाती है भारत की बात को नगर अंदाज नहीं किया जा सकता है यह बात आज साबीत हो गई है और मैं डंके की चोट पे यह कहना चाहता हूं कि यह तो यह तो शिर्फ शुरुवात है आगे आगे देखिए होता क्या है साथियों बीते दिनों में आपने देखा है कि इस प्रकार जम्मु कश्मीर में आतंगवादियों का निरंतर्च सभाया किया जा रहा है साथियों के पागिस्तान में घुश्कर आतंगवादियों के ठिकानों का तभा किया है उससे पहले सर्जिकल स्ट्राइक करके आतंगवादियों और उनके ठिकानों को नेश्त नाबूत किया है और उसके बाद आज ही आज के हमारी बहुत बड़ी कुटलीदी विजय पिया देश देख रहा है